नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं, वो रहने वाला है अपना कौन सा रहने वाला है, फूड न्यूट्रिशन और हाइजीन का पार्ट नंबर जो हो जाता है, पार्ट नंबर हो जाएगा नाइन। ठीक है, कौन सा है अभी पार्ट, ये पार्ट नंबर हो जाएगा नाइन। इससे पहले मैंने एट पार्ट प्रोवाइड कर रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक वीडियो का, आठों वीडियो का लिंक इसमें है भाई, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाके आप देख सकते हैं। और भाई जिस किसी को इसकी PDF चाहिए, ठीक है, PDF चाहिए तो आपको टेलीग्राम पर लिंक मिलेगा, वहां जाके ले सकते हो। और जिस किसी को ऐप चाहिए तो भाई ऐप भी आपको मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में। ठीक है, बिल्कुल क्या मिलने वाला है, फ्री मिलने वाला है, तो बिल्कुल आप वहां से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। अगर आपको भाई टेस्ट लगाना है तो आप यहां पर लगा सकते हैं। ठीक है, टेस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके लिए एक क्वेश्चन क्या है आपको याद हो जाएगा कि हाँ इसका क्वेश्चन ये रहने वाला है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल पढ़िएगा। तो आज हमारा रहने वाला है यूनिट थ्री का बी रहने वाला है, इसमें गर्भावस्था का एक सौ अट्ठाईस दिन का जो होता है और इसमें पोषक तत्व जो वगैरह होते हैं, क्या प्रॉब्लमें आती हैं, वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चनों के लिए। ठीक है, तो बढ़ते हैं भाई क्वेश्चनों की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, लोहे की पूर्ति के लिए गर्भवती स्त्री को देना चाहिए, क्या देना चाहिए? पालक, मांस, यकृत या फिर ये सभी। लोहे की पूर्ति के लिए गर्भवती स्त्री को क्या देना चाहिए? पालक देना चाहिए, मांस देना चाहिए, यकृत देना चाहिए। तो राइट आंसर क्या जाएगा, ये सभी चीजें देना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विटामिन सी की पूर्ति के लिए आहार है आंवला, टमाटर, नींबू या फिर ये सभी। क्या कह रहा है, विटामिन सी की पूर्ति के लिए आहार कौन सा है? आंवला भी हो जाता है और टमाटर भी हो जाएगा, नींबू भी हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, इसका भी आंसर ये सभी रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है, गर्भवती स्त्री के लिए अधिक ऊर्जा देने का दुष्ट दुष्परिणाम दुष्परिणाम है क्या है, ये आपको बताना है। अगर आपको उन्हें अगर आपको गर्भवती स्त्री के लिए अधिक ऊर्जा देते हो तो क्या प्रॉब्लम होगी, ये आपको बताना है। खसरा होगा, निमोनिया होगा, मोटापा होगा या फिर खांसी होगी। तो क्या राइट आंसर होगा, गर्भवती स्त्री के लिए अधिक ऊर्जा दोगे आप तो दुष्परिणाम होगा भाई मोटापा हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में होने वाला शारीरिक परिवर्तन कौन सा है? जो गर्भावस्था में होने वाला शारीरिक परिवर्तन होता है वो क्या होता है? हार्मोन्स में परिवर्तन होंगे, रक्त परिवहन रक्त परिवहन में परिवर्तन या फिर चयापचय परिवर्तन या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा, इसका आपको आंसर बताना है। तो गर्भावस्था में होने वाला शारीरिक परिवर्तन कौन सा है? तो हार्मोन्स में परिवर्तन देखने को मिलेंगे, रक्त परिवहन में परिवर्तन होंगे और चयापचय परिवर्तन होंगे, रासायनिक परिवर्तन होने होने वाले हैं। तो राइट आंसर क्या जाएगा, ये सभी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव, गर्भावस्था में कम मात्रा में देना चाहिए, क्या देना चाहिए? कैलोरी, प्रोटीन, खनिज लवण या फिर विटामिन। कम मात्रा में क्या देना चाहिए ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो कम मात्रा में क्या देना चाहिए भाई? ऊर्जा देनी चाहिए, कैलोरी ऊर्जा देनी चाहिए कम मात्रा में, जो कि मोटापा ना बढ़े बच्चे का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में रक्त में किस तत्व की कमी हो जाती है? गर्भावस्था में जो रक्त होता है उसमें किस तत्व की कमी हो जाती है? थायमीन की, कैल्शियम की, कैलोरी की या फिर नियासिन की? तो किसकी कमी होगी भाई? कैल्शियम की कमी हो जाती है। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्भावस्था में शरीर में किस तत्व की वृद्धि हो जाती है? रक्त की, जल की, यूरिया की या फिर एसिड की? तो गर्भावस्था में शरीर में किस तत्व की वृद्धि हो जाएगी? तो एसिड वगैरह जो होते हैं इनकी वृद्धि हो जाती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में माता को कैसा भोजन ग्रहण करना चाहिए? असंतुलित, बराबर पोषक तत्व, पौष्टिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कैसा होना चाहिए भाई? पौष्टिक होना चाहिए जिसमें सभी पोषक तत्व हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में कैसे परिवर्तन आते हैं? शारीरिक, सामाजिक, आर्थिक, इनमें से कोई नहीं। तो गर्भावस्था में कैसे परिवर्तन आएंगे भाई? शारीरिक परिवर्तन आएंगे। कैसे आएंगे? शारीरिक परिवर्तन आएंगे, शरीर का निर्माण होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? गर्भावस्था में थायरोक्सिन हार्मोन्स के निर्माण के लिए किसकी उचित मात्रा लेनी चाहिए? जो थायरोक्सिन हार्मोन्स है उसके स्रावण के लिए किसकी उचित मात्रा लेनी चाहिए? फोलिक एसिड, आयोडीन, नियासिन, इनमें से कोई नहीं। तो गर्भावस्था में थायरोक्सिन हार्मोन्स के निर्माण के लिए किसकी उचित मात्रा होनी चाहिए? भाई आयोडीन की उचित मात्रा होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? आयोडीन की उचित मात्रा होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में किसका भार बढ़ जाता है? गुर्दा का, हृदय का, रक्त का या फिर फेफड़े का? गर्भावस्था में किसका भार बढ़ जाता है? तो भाई किडनी जो वगैरह गुर्दे हैं उनका भार बढ़ जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, गर्भावस्था में कितने ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन लेनी चाहिए? गर्भावस्था के दौरान कितने ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन लेनी चाहिए? भाई आपको बताना है कौन सा राइट होगा, 15 ग्राम, 20 ग्राम, 30 ग्राम या फिर 10 ग्राम। तो भाई 10 ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन लेनी चाहिए। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा option number the. Next question को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि गर्भावस्था में किसकी आवश्यकता बढ़ जाती है? कैलोरी की, कैल्शियम की, वसा की, इसमें से कोई नहीं। अभी हमने क्वेश्चन हमने देखा था कि गर्भावस्था में गर्भावस्था में किसकी आवश्यकता बढ़ जाती है, तो कैलोरी की, ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में किसकी आवश्यक, गर्भावस्था में के आठवें माह में किसमें वृद्धि होने लगती है? गर्भावस्था के आठवें महीने में किसमें वृद्धि होने लगती है? गुर्दे में, रक्तचाप में, रक्त में या फिर इनमें से कोई नहीं। गर्भावस्था के आठवें महीने में किसकी वृद्धि होती है? रक्तचाप बढ़ जाता है। रक्तचाप क्या होता है? बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, गर्भावस्था में किसकी आ, कितनी कैलोरी अतिरिक्त लेनी चाहिए? कितनी कैलोरी जो है ऊर्जा अतिरिक्त लेनी चाहिए? 300 kilo calorie, 400 kilo calorie, 200 kilo calorie या फिर 500 किलो कैलोरी। तो गर्भावस्था में कितनी कैलोरी अतिरिक्त लेनी चाहिए? तो 300 किलो कैलोरी ऊर्जा जो है वो अतिरिक्त लेनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भवती स्त्री के शरीर में प्रतिदिन कितना आयतन आ, कितना आयतन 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 लेना आवश्यक है। आयतन नहीं होगा यहाँ पर, आ, मिलीग्राम आयरन होगा। क्या होगा? आयरन होगा, ठीक है। गर्भवती स्त्री के शरीर में प्रतिदिन कितना आयरन लेना चाहिए ये आपको बताना है, ठीक है। सौ से हजार से दो हजार मिलीग्राम, सात सौ से हजार मिलीग्राम, पाँच सौ से हजार मिलीग्राम या फिर आठ सौ से हजार मिलीग्राम। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। गर्भवती स्त्री के शरीर में प्रतिदिन कितना आयरन लेना चाहिए? तो वह हो जाएगा 700 से 1000 milligram. Right answer option number बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, गर्भधारण करने से शिशु को जन्म देने तक लगभग कितनी कैलोरी व्यय होती है? गर्भधारण करने से शिशु को जन्म देने तक कितनी लगभग कितनी कैलोरी व्यय होती है? साठ हजार किलो कैलोरी, चालीस हजार किलो कैलोरी, सत्तर हजार किलो कैलोरी या फिर पचास हजार किलो कैलोरी। राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो भाई गर्भ गर्भधारण करने से शिशु को जन्म देने तक लगभग कितनी किलो कैलोरी व्यय होती है? तो वह होती है चालीस हजार किलो कैलोरी ऊर्जा की खपत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में कितने ग्राम कैल्शियम प्रतिदिन एकत्रित होता है? गर्भावस्था में कितने ग्राम कैल्शियम प्रतिदिन एकत्रित होता है वह आपको बताना है। दस ग्राम, बीस ग्राम, पंद्रह ग्राम या फिर तीस ग्राम। राइट आंसर क्या होगा भाई? तीस ग्राम एकत्रित होता है, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किस माह से भ्रूण का विकास होने लगता है? तीसरे माह से, छठवें माह से, दूसरे माह से या फिर पांचवें माह से। जो भ्रूण का विकास होता है वो किस माह से होता है आपको बताना है। तो यह होता है तीसरे माह से। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में स्त्री का शरीर शारीरिक वजन कैसा होता है? अत्यधिक बढ़ता है, कम हो जाता है, सामान्य होता है, बढ़ता है। तो राइट आंसर क्या होगा? बढ़ता है, ठीक है, अत्यधिक नहीं, बढ़ता है बस, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पौष्टिक तत्वों के अभाव में गर्भवती स्त्री कैसी हो जाती है? मोटी, भारी, कमजोर, उपयुक्त सभी, इनमें से कोई नहीं। पौष्टिक तत्वों का अभाव होगा, कमी होगी तो बिल्कुल क्या होगा भाई, कमजोर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है शिशु गर्भावस्था में माता के रक्त से क्या पोषण करता है? शिशु गर्भावस्था में माता के रक्त से क्या पोषण करता है आपको बताना है। खनिज तत्व का, समस्त तत्वों का, ऊर्जा का, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर आपको बताना है। तो किसका करेगा भाई? समस्त तत्वों का करता है। क्या करता है? समस्त तत्वों का अवशोषण करता है, शोषण करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में स्त्री के शरीर में कितनी मात्रा बढ़ जाती है, सॉरी किसकी मात्रा बढ़ जाती है, ठीक है। गर्भावस्था में स्त्री के शरीर में किसकी मात्रा बढ़ जाती है? तरल पदार्थ की, जल की, सेब का जूस की, या फिर जूस की। क्या यार, राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। गर्भावस्था में स्त्री के शरीर में किसकी मात्रा बढ़ जाएगी भाई? जल की मात्रा बढ़ जाएगी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुपोषित कुपोषित गर्भवती स्त्री का भार कैसा हो जाता है? जो कुपोषित गर्भवती स्त्री होती है उसका भार कैसा हो जाता है? बहुत अधिक हो जाता है, अधिक, कम, कम, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कुपोषित जो गर्भवती स्त्री होती है उसका जो भार होता है वो क्या हो जाता है भाई? कम हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्भावस्था में आहार आहार में शामिल करना चाहिए। गर्भावस्था में आहार में शामिल क्या करना चाहिए? दूध, दही, अंकुरित सलाद, या फिर हो जाता है हरे पत्तेदार सब्जियां, या फिर ये सभी। तो ये राइट आंसर सभी को पता हो क्या हो जाएगा, ये सभी रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में कितने माह के तीन चरण होते हैं? गर्भावस्था में कितने माह के तीन चरण होते हैं? तीन माह, चार माह, दो माह, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या रह जाएगा भाई? तीन माह के तीन चरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसकी आवश्यक किसकी अवशोषण क्षमता गर्भावस्था में बढ़ जाती है? किसकी अवशोषण क्षमता जो होती है वो गर्भावस्था में बढ़ जाती है? कैल्शियम की, लोह की, आबा दोनों की, इनमें से कोई नहीं। तो किसकी बढ़ जाती है भाई? कैल्शियम की भी बढ़ जाती है और लोहा की भी बढ़ जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? और बा दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ कह रहा है गर्भावस्था के दौरान सामान्यतः एक स्त्री का वजन सात किलोग्राम से दस किलोग्राम तक बढ़ जाता है। सत्य है, असत्य है, अर्धसत्य है, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो भाई सात किलोग्राम से दस किलोग्राम बढ़ जाता है, ये बात सत्य है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है लोहे की पूर्ति के लिए कौन से आहार अच्छे हैं?
साबुत अनाज, सब्जी, अंडा, मांस, दलिया, यकृत या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? लोहे की पूर्ति के लिए कौन से हैं भाई? साबुत अनाज, अगर साबुत अनाज है तो सही है, सब्जी है, अंडा मांस ये भी हो जाएगा, दलिया यकृत हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी अपना रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, प्रोटीन की पूर्ति के लिए महत्वपूर्ण है। प्रोटीन की पूर्ति के लिए कौन सा महत्वपूर्ण है? मटर, सेम, सोयाबीन, मूंगफली, ये सभी, तो इनमें सभी में होता है अभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटामिन सी हेतु गर्भवती स्त्री को आहार में लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए? आंवला, संतरा, ताजे खट्टे फल, अमरूद या फिर ये सभी। तो यहां पर भी क्या होगा? ये सभी हो जाएंगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर the. Next question, गर्भावस्था में सोने से पूर्व क्या लेना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है? दूध, ब्रेड रोल, जूस, इसमें से कोई नहीं। तो क्या लेना चाहिए भाई? दूध लेना चाहिए। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा मध्यम श्रम, मध्यम श्रम की गर्भवती को अपने आहार में दालें लेनी चाहिए 50 ग्राम, 70 ग्राम, 60 ग्राम या फिर 80 ग्राम। तो राइट आंसर क्या होगा? मध्यम, मध्यम श्रम की गर्भवती स्त्री को दालें लेनी चाहिए कितने ग्राम? तो वो है हो जाता है भाई 70 ग्राम। जिन लोगों का आंसर आ चुका था ऑप्शन नंबर बा, बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भवती महिला को फल कितने ग्राम लेने चाहिए? गर्भवती महिला को फल कितने ग्राम लेना चाहिए? 10 ग्राम, 50 ग्राम, 30 ग्राम या फिर 100 ग्राम। तो यहाँ पर फल कितने ग्राम लेनी चाहिए? तो वो राइट हो जाएगा भाई 30 ग्राम फल लेना चाहिए। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्भवती महिला को चीनी और गुड़ का सेवन करना चाहिए कितने ग्राम? 100 ग्राम, 50 ग्राम, 15 ग्राम या फिर 40 ग्राम। एक एक पॉइंट दे रखा है। तो चीनी व गुड़ का सेवन करना चाहिए कितने ग्राम भाई? 40 ग्राम करना चाहिए। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि गर्भवती महिला को प्रोटीन की कितनी मात्रा आहार में दी जाती है? तो कितनी मात्रा दी जाती है ये आपको यहाँ पर बताना था। तो कितनी मात्रा जाती है? 50 ग्राम, 75 ग्राम, 90 ग्राम या फिर 80 ग्राम। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? 75 ग्राम दी जाती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में कितनी कैल्शियम की जरूरत होती है? 1000 ग्राम प्रति डे, सॉरी मिलीग्राम प्रति डे, 3000 मिलीग्राम प्रति डे या फिर 2000 मिलीग्राम प्रति डे या फिर 4000 मिलीग्राम प्रति डे। कौन सा यहां पर राइट होगा?
तो गर्भ गर्भावस्था में कैल्स कितनी कैल्शियम की जरूरत होती है? तो वह होती है 40 मिलीग्राम प्रति डे। राइट आंसर हो जाएगा option number the. Next question की बात करते हैं, अगर गर्भावस्था में महिला दूध ज्यादा पीना नहीं चाहती है तो उसे क्या लेने की आ, क्या लेने को आप कहेंगे, ये आपको बताना है। फल, अनाज वाला ब्रेड, सब्जियां या फिर ये सभी। क्या है राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में आहार में देना चाहिए, क्या देना चाहिए? भिन्नता, पौष्टिकता और बा दोनों, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? आ और बा दोनों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रेगनेंसी में आयरन के अवशोषण के लिए आहार में लेना उपयुक्त रहेगा, क्या रहेगा? Vitamin C, vitamin D, vitamin B, vitamin K. Pregnancy में आयरन के अवशोषण के लिए, आयरन का अवशोषण किससे होता है? ये आपको हमने पहले भी बताया था किससे होता है, विटामिन सी से होता है। तो क्या लेंगे? विटामिन सी को हम लेंगे। आगे बढ़ते हैं, शाकाहारी गर्भवती महिला को अपने आहार में सर्वप्रथम शामिल करना चाहिए, क्या करना चाहिए? आयरन, विटामिन बी ट्वेल्व और बा दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या करना चाहिए भाई? आयरन को भी और विटामिन बी ट्वेल्व को भी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ और बा दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गर्भावस्था में वजन बहुत बढ़ेगा तो क्या समस्या उत्पन्न होगी? बुखार, उच्च रक्तचाप, पेट दर्द, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा भाई? उच्च रक्तचाप देखने को मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था में अंडा मांस लेने से बचाव होता है, क्या बचाव होता है? अंडा मांस लेने से बचाव होता है, किसका होता है? भोजन का स्वाद बढ़ना है। गर्भावस्था में अंडा मांस लेने से बचाव होता है किसका? भोजन का स्वाद बढ़ना, संतुलित आहार, शिशु की वृद्धि होना या फिर भोजन विषाक्तता से। क्या दे रखा है इसमें, है ना? गर्भावस्था में अंडा मांस लेने से बचाव होता है भोजन विषाक्त सॉरी भोजन विषाक्तता का। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द होगा भाई, विषाक्तता होना चाहिए सिर्फ। ठीक है, क्या होगा? सिर्फ विषाक्तता होना चाहिए, विषाक्तता विषाक्तता से बचाव होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर द होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गर्भावस्था में औसत वजन कितना बढ़ता कितना बढ़ना चाहिए? औसत वजन जो है वो कितना बढ़ना चाहिए? 25 से, क्या दे रखा है एलबीएस, इसको देख सकते हो आप। ठीक है, पौंड में क्या रखा है? पौंड में। ठीक है, गर्भावस्था में औसत वजन कितना बढ़ना चाहिए? 25 से 28, 10 से 20 या फिर 5 से 10, इसमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा ये आपको यहाँ पर बताना है।
गर्भावस्था में औसत वजन जो बढ़ना चाहिए वो बढ़ना चाहिए 25 से 28 पौंड, ठीक है, कितना? 25 से 28 पौंड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है गर्भावस्था में कितना माइक्रोग्राम का फॉलिक एसिड प्रतिदिन लेना चाहिए? कितने माइक्रोग्राम फॉलिक एसिड की आवश्यकता होती है प्रतिदिन? 200 माइक्रोग्राम, 400 माइक्रोग्राम, 100 माइक्रोग्राम या फिर 500 माइक्रोग्राम। तो गर्भावस्था में कितनी माइक्रोग्राम का फॉलिक एसिड प्रतिदिन लेना चाहिए? तो वो लेना चाहिए भाई 400 मिलीग्राम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, यहाँ देखा गर्भावस्था में फोलेट के अच्छे स्रोत हैं। जो फोलेट एसिड है उसके अच्छे स्रोत क्या हैं? ताजी हरी सब्जियां, यीस्ट, संतरा या फिर ये सभी। तो राइट आंसर भी क्या रहने वाला है? तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। संतरे से मिलेगा, यीस्ट से मिलेगा, ताज़ा हरी सब्जियों से हमें फॉलिक फोलेट एसिड मिलेगा। आगे बढ़ते हैं। शाकाहारी महिला में अक्सर कमी रहती है, किसकी कमी रहती है? विटामिन सी की, कैल्शियम की, विटामिन बी ट्वेल्व की या फिर ये सभी की। तो राइट आंसर क्या होगा? शाकाहारी महिलाओं में अक्सर कमी होती है किसकी? विटामिन बी ट्वेल्व की। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। तो फ्रेंड्स ये हमारा हो जाता है पार्ट नंबर नाइन। कौन सा हो जाता है भाई? ये पार्ट नंबर नाइन था, इसमें हमने फोर्टी सेवन क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स जल्द ही आपको क्या मिलेगा, पार्ट टेन मिलने वाला है। इससे पहले पार्ट एट जो है अगर नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, वहां पर जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, PDF डाउनलोड करना है, टेलीग्राम पर जाना है, और जिस किसी को ऐप डाउनलोड करना है तो ऐप भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।